bhagalpur के शाहकुंड प्रखंड में 20 अक्टूबर को होने वाले पंचायत चुनाव को शांतिपूर्ण, निष्पक्ष और भयमुक्त वातावरण में संपन्न कराए जाने को लेकर DM Subrat Kumar Sen, SSP Nitasha Gudiya, SDO Dhananjay Kumar सहित ज़िले के वरीय अधिकारी शाहकुंड पहुँचे और पुलिस पदाधिकारियों एवं अधिकारियों के साथ बैठक कर प्रत्येक मतदान केंद्र पर शांतिपूर्ण और निष्पक्ष चुनाव कराए जाने को लेकर दिशा निर्देश भी दिए। इस दौरान डीएम सुब्रत कुमार सेन ने बताया कि 20 अक्टूबर को होने वाले पंचायत चुनाव को लेकर प्रशासनिक तैयारियाँ पूरी कर ली गई है। सभी पंचायतों में zonal sector magistrate sector magistrate की तैनाती की गई है और शांतिपूर्ण चुनाव संपन्न कराए जाने को लेकर सभी संवेदनशील और अति संवेदनशील बूथों पर मजिस्ट्रेट के साथ पुलिस बलों की तैनाती कर दी गई है।
सब बढ़िया तैयारी है, अच्छे से होगा। Zonal, super zonal, sector magistrate लगाए गए हैं। प्रति पंचायत कम से कम दो से दो या दो से ज़्यादा सेक्टर मजिस्ट्रेट हम लोगों ने लगाया है। इसके अलावा क्यूआरटी भी है हम लोगों की। तो बहुत अच्छे से चुनाव संपन्न होगा शांतिपूर्ण वातावरण में। और मतगणना भी जो है सबौर में होनी है, जो कृषि महाविद्यालय है, वहाँ भी अच्छे से मतगणना भी।
bhagalpur के जगदीशपुर प्रखंड में पैंतीस हेक्टेयर में कतरनी धान की खेती हुई। वहीं इस बार अभी बेमौसम हुई बारिश से कतरनी धान सहित विभिन्न किस्मों के धानों को काफी नुकसान पहुँचा है। बारिश और हवा से कतरनी धान खेत में गिर गए हैं, जिससे किसानों की चिंता बढ़ गई है। किसान भारतीय भूषण झा, केशव पंजियारा, अनूप लाल यादव, गोदो यादव, महावीर यादव, देवेंद्र यादव आदि ने बताया कि इस बार कतरनी सहित अन्य धानों की फसल बढ़िया थी, लेकिन अचानक इस हवा और बारिश के चलते कतरनी धान खेत में गिर गए हैं। जो उपज इस बार होनी चाहिए वो उपज नहीं हो पाएगी। प्रखंड कृषि पदाधिकारी तारकेश्वर प्रसाद सिंह ने बताया कि इस बार फसल अच्छी थी। साढ़े चार से पाँच क्विंटल प्रति हेक्टेयर के उत्पादन का लक्ष्य है। बारिश और ओलावृष्टि से ढाई से तीन क्विंटल ही फसल हो सकेगा। अभी भी जो फसल का नुकसान हुआ है उसका आकलन कराकर रिपोर्ट भेजी जाएगी। bhagalpur सहित पूरे देश में ईद ए मिलाद उन नबी का त्यौहार मनाया जा रहा है। इस्लाम धर्म का यह प्रमुख त्यौहार है। अरबी भाषा में इसका अर्थ है जन्म और मौलिद उन नबी का तात्पर्य है हजरत मोहम्मद साहब का जन्मदिन। प्रतिवर्ष यह त्यौहार बारह रबी अल अव्वल को मनाया जाता है। इस्लाम के अनुयायियों के लिए काफी बड़ा पर्व है। अल्लाह ने फरिश्ते जिब्राइल के माध्यम से पैगंबर हजरत मोहम्मद साहब को कुरान की शिक्षा और संदेश दिया था। पैगंबर हजरत मोहम्मद साहब मुसलमानों को कुरान का संदेश देने वाले पहले और आखिरी इंसान थे, इसलिए मुस्लिम समुदाय उन्हें बेहद आदर सम्मान के साथ इस दिन याद करते हैं और अपनी अपनी मान्यता के मुताबिक इस त्यौहार को मनाते हैं। मुस्लिम समुदाय इस दिन पैगंबर हजरत मोहम्मद के पैरों के प्रतीक चिन्ह की इबादत करते हैं। इस दिन पैगंबर हजरत मोहम्मद की याद में मुस्लिम समुदाय जुलूस भी निकालते हैं। शहर के विभिन्न मोहल्लों से जुलूस निकालकर स्टेशन चौक पर इकट्ठा हुआ और फिर मौलाना चक सहित विभिन्न मस्जिदों में जाकर प्रार्थना की गई, जिसके बाद सभी अपने अपने घरों की ओर निकले। त्यौहार को लेकर काफी बड़ी संख्या में पुलिस बलों की तैनाती चौक चौराहों पर की गई थी।
इन दिनों भागलपुर मुजाहिदपुर थाना क्षेत्र के हुसैनाबाद दुर्गा मंदिर प्रांगण में जिला प्रशासन के द्वारा कोरोना गाइडलाइन के अनुसार रोक के बावजूद नवरात्रि के विजयादशमी के मौके पर आयोजित बाल बालाओं का डांस सोशल मीडिया पर काफ़ी तेज़ी से वायरल हो रहा है। कार्यक्रम पार्षद प्रतिनिधि विनय गुप्ता के द्वारा कराया गया कार्यक्रम की प्रशासनिक अनुमति भी नहीं ली गई थी। इस दौरान जमकर भोजपुरी के अश्लील गानों पर डांसरों के साथ साथ लोगों ने ठुमके लगाए। इतना ही नहीं, कोरोना संक्रमण के डर को भूलकर कोरोना गाइडलाइन की धज्जियाँ उड़ाते दिखे। वीडियो में साफ़ देख सकते हैं कि अश्लील गानों पर बाल बालाओं के साथ पार्षद प्रतिनिधि विनय गुप्ता हज़ारों लोगों के सामने जमकर ठुमके लगा रहे हैं। आर्केस्ट्रा में हज़ारों लोग शामिल हुए और बाल बालाओं के साथ अश्लील गानों पर जमकर थिरके। इस दौरान ना तो सामाजिक दूरी का ध्यान रखा गया और ना ही कोरोना गाइडलाइन के किसी भी नियम का पालन किया गया। इस तरह का आयोजन एक बड़ी लापरवाही साबित हो सकती है। आयोजन के दौरान ना तो किसी के चेहरे पर कोरोना संक्रमण का डर नज़र आ रहा था और ना ही नियमों के उल्लंघन पर प्रशासनिक कार्रवाई का डर दिख रहा था। पीरपैंती प्रखंड क्षेत्र में रविवार को भी बूंदाबूंदी एवं सोमवार को चली तेज हवा एवं बारिश से प्रखंड क्षेत्र के खेतों में लगी हुई धान की फ़सल को काफ़ी नुकसान पहुँचा है, जिसके कारण किसान चिंतित है। अभी धान तैयार होने में लगभग 20 दिनों का समय बाकी है और तेज बारिश और आंधी तूफ़ान से प्रखंड क्षेत्र के कीर्तनिया, राजगांव, अराजी, रिफातपुर, सीमानपुर, प्यालापुर, हरदेव चक, रोशनपुर, बंधुजा रामपुर आदि पंचायतों में किसान के खेत में लगी धान की फ़सल को काफ़ी नुकसान पहुँचा है। फ़सल इस बार अच्छी होने से किसान काफ़ी खुश थे, किंतु कटाई के समय हुई बारिश ने किसानों की परेशानियाँ बढ़ा दी। किसानों ने सरकार को जमीनी स्तर से जाँच कराकर उचित मुआवजा देने की मांग की है। वहीं प्रखंड कृषि पदाधिकारी उमाशंकर चौधरी ने कहा कि जमीनी स्तर पर जाँच करवाकर क्षति का आकलन करवाया जाएगा। कश्मीर में लगातार आतंकियों के द्वारा बिहार वासियों की हत्या को लेकर कांग्रेस विधायक दल के नेता सह भागलपुर के विधायक अजीत शर्मा ने केंद्र सरकार और राज्य सरकार पर जमकर निशाना साधा है। उन्होंने कहा कि प्रधानमंत्री कश्मीर में आतंकवाद की सफ़ाई की बात करते हैं, लेकिन लगातार आतंकवादियों के द्वारा निहत्थे बिहारवासियों की हत्या की जा रही है, जो वहाँ काम करने के लिए गए हुए हैं। वहीं उन्होंने बिहार सरकार पर हमला करते हुए कहा कि बिहार में रोज़गार के कोई साधन नहीं है, जिसको लेकर बिहारवासी दूसरे राज्यों में काम की तलाश में जा रहे हैं और वहाँ भी उनकी हत्या की जा रही है। सरकार को प्रदेश में कल कारखाने लगाने की ज़रूरत है, जिससे कोई बिहारवासी बाहर ना जाए। उन्होंने कश्मीर से लौटे लोगों को रोज़गार देने की मांग सरकार से की है। वहीं उन्होंने कहा कि दो लाख का मुआवजा जो सरकार दे रही है, उससे पीड़ित परिवार का क्या होगा? पीड़ित परिवार को सरकार को नौकरी देनी चाहिए।
पूरा केंद्र सरकार आतंकवादियों को रोकने में असफल रही है। आप अभी देखिए जगदीशपुर में जो विजेंद्र थे वो पासवान जी, उनका आतंकियों ने मौत के घाट उतारा। अभी आप देखे होंगे बांका जिला में भी फिर तीन दिन पहले यहाँ से बहुत लोग श्रीनगर जम्मू कश्मीर में काम की खोज में वहाँ काम कर रहे थे। चूंकि बिहार में कोई रोजगार नहीं है, यहाँ पे जो सरकार है, क्या 16 वर्षों में क्या उन्होंने कल कारखाने खोल के युवकों को रोजगार देने का बात की? और आज क्या हो रहा है वहाँ श्रीनगर जम्मू कश्मीर में? नरेंद्र मोदी जी कहते थे मैं नोटबंदी कर दिया हूं, अब आतंकवाद खत्म हो जाएगा। क्या हुआ? अभी आप देखिए, फिर अररिया में मौतें हुई, वही वही श्रीनगर में ये, ये लोग सब लोग यही गोलगप्पा बेचना, पूरी फल बेचना, यही सब काम करते थे और पंद्रह बीस हजार कमाते थे।
दो दो
मतलब आपको रोजगार यहाँ नहीं है तो पंद्रह बीस हजार कमाने लोग वहां बाहर जा रहे हैं।
लायंस क्लब और भागलपुर फेमिना की ओर से आयोजित दिवाली मेले का उद्घाटन भागलपुर की पूर्व उप महापौर डॉक्टर प्रीति शेखर, डॉक्टर प्रतिभा सिंह और फेमिना के अध्यक्ष बबीता अग्रवाल ने संयुक्त रूप से किया। लायंस भागलपुर फेमिना की ओर से लगाई गई प्रदर्शनी के दौरान महिला सशक्तिकरण को बढ़ावा देते हुए महिला उद्यमियों के लिए Lions Club of Bhagalpur Femina के द्वारा स्टॉल लगाए गए। स्टॉल में मंडला आर्ट पेंटिंग आकर्षण का केंद्र रहा। भागलपुर के रेशमी कपड़ों पर उकेरी गई कलाकृति लोगों ने खूब सराहा और लोग इसकी जमकर खरीदारी करते दिखे। साथ ही मंडला पेंटिंग भी आयोजन में आकर्षण का केंद्र रही। मौके पर विनोद अग्रवाल, पंकज टंडन, पूनम, रेखा, नीलू, सारिका खेतरीवाल समेत कई लोग मौजूद थे। सुल्तानगंज प्रखंड में मुस्लिम समुदायों के लोगों ने शांति का पैगाम, राष्ट्र की एकता और अखंडता का परिचय देते हुए मोहम्मद पैगंबर के जन्मदिवस को बड़े ही हर्षोल्लास के साथ मनाया। हर साल की भांति इस वर्ष भी सुल्तानगंज प्रखंड के विभिन्न अखाड़ों के द्वारा जुलूस निकाला गया। जुलूस सुख, शांति व आपसी भाईचारे का संदेश देते हुए लोगों ने हाथों में तिरंगा झंडा और इस्लामिक झंडा लेकर शहर का भ्रमण किया। इस दौरान जुलूस में गाजे बाजे और घोड़े के साथ नाचते गाते लोगों ने शहर भ्रमण करते हुए कोलगाम पहुंचे। फिर पुनः जुलूस सुल्तानगंज गंगा घाट स्थित बड़ी शाही मस्जिद पहुंचकर जुलूस का समापन किया। इस दौरान मुस्लिम समुदाय के हजारों की संख्या में लोग मौजूद थे। भागलपुर के सैंडिस कंपाउंड में 23 अक्टूबर से तीन दिवसीय निःशुल्क योग शिविर का आयोजन किया जा रहा है। योग शिविर वशिष्ठ योग फाउंडेशन के संस्थापक योग गुरु धीरज वशिष्ठ तीनों दिन शिविर में लोगों को योग के द्वारा स्वस्थ रहने का टिप्स देंगे। संस्था के राष्ट्रीय संगठन प्रमुख योगी राजीव मिश्रा ने बताया कि कार्यक्रम में संस्था के प्रमुख और संस्थापक योग गुरु धीरज वशिष्ठ तीन दिन शिविर में मौजूद रहेंगे और उनके ही मार्गदर्शन और उपस्थिति में शिविर में आए साधकों को योग का प्रशिक्षण दिया जाएगा।